हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो आप लोगों का क्वेश्चन पेपर है, जो आपका सब्जेक्ट है Environmental Science, इसका जो है मैं प्रीवियस क्वेश्चन पेपर 2018 का आप लोगों के लिए सॉल्व करके लेके आ रखा हूँ। और ये जो क्वेश्चन पेपर है दोस्तों, ये आपका 2018 जून का है। तो जून में आप लोगों के जो है दो क्वेश्चन पेपर थे। तो इससे पहले जो है मैंने आप लोगों को क्वेश्चन नंबर जो हमारा सॉरी ये जो क्वेश्चन पेपर है उसके जो है जून फर्स्ट का जो है सॉल्व करा दिया है। और अभी जो है मैं आप लोगों को जो जून का सेकंड क्वेश्चन पेपर है उसको सॉल्व करा रहा हूँ। और अगर आप लोगों ने जो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके ट्वेंटी तक के आंसर नहीं देखे हुए तो आपको बता दूँ कि जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके ट्वेंटी तक के जो आंसर है वो मैंने बता दिए हैं क्वेश्चंस के। और आगे वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आप लोग जो हैं जो ये जून 2018 का हम सेकंड क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो कैसे आप लोग जो है क्वेश्चन फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के आंसर जो है देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आज का जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म कार्बन रचना के हिसाब से सही तरह से मिलान करता है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी वन, इसका जो ऑप्शन नंबर ए जो है गैसोलीन एटी फोर परसेंट, तो ये जो है ए जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी टू कि लाइकेन व काई इस क्रम में पैदा होते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी टू, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है हाइड्रच, तो ये जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी थ्री कि बॉक्स मॉडल का उपयोग होता है। तो जो बॉक्स जो मॉडल है उसका जो उपयोग होता है, जो प्रयोग होता है वो होता है वायु प्रदूषण में। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि जो अभी आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है Environmental Science का, अगर आप उसमें अच्छे मार्क्स लेके आना चाहते हैं तो आप लोगों के लिए जो है जो लास्ट सेवन ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं आपके Environmental Science के जो एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं 2017 से लेके 2023 तक के, तो वो सारे क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व कर लिए हैं। और आगे वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग जो हैं उनकी वीडियोस को देख सकते हैं जो क्वेश्चन पेपर मैंने सॉल्व किए हुए। तो जो आगे वीडियो में कुछ स्टेप्स बताऊंगा तो उनको फॉलो कर लीजिएगा। और अगर आप जो है लास्ट सेवन ईयर के क्वेश्चन पेपर जो मैंने सॉल्व किए हुए उनकी वीडियोस को देखते हैं तो ईजिली आप लोग जो है सेवेंटी और एट्टी प्लस आप लेके आएंगे, ठीक है। बट कंडीशन ये है कि आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर जो है वो ध्यानपूर्वक सुनना होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी फोर कि किसी पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रभाव होता है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा वो है ट्वेंटी फोर, इसका जो है जो ऑप्शन नंबर ए जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव कि महाविस्फोट विचारधारा का अभिप्राय है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फाइव, इसका जो है ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर है पृथ्वी के जन्म से, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो इस यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सिक्स कि जीवों तथा उनके पर्यावरण के आंतरिक संबंधों का अध्ययन है। तो ये जो क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, इसका ऑप्शन नंबर ए जो है पारिस्थितिकी, तो ये जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सेवन कि रासायनिक रूपांतरण विधि का उपयोग प्राय संग्रह के लिए होता है। तो ये जो क्वेश्चन है ट्वेंटी सेवन, इसका जो है ऑप्शन नंबर ए गैसीय प्रदूषक में, तो ये इस क्वेश्चन का जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी एट कि निम्नलिखित दो में कठोर मुकाबला होता है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन है ट्वेंटी एट, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है समान आलों में निकट संबंध रखने वाली प्रजातियों में, तो ये ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे ट्वेंटी नाइन कि पार, पारस्परिक आश्रय तथा प्रोटोनिग्म है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी नाइन, इसका जो ऑप्शन नंबर ए जो है सकारात्मक बातचीत, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि मैं भी आप ही की तरह एक स्टूडेंट हूँ। अगर किसी भी क्वेश्चन का आपको जो है रॉन्ग आंसर बताया जाता है और अगर आपको उस क्वेश्चन का सही आंसर पता हो तो ज़रूर नीचे कमेंट बॉक्स में राइट आंसर कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही में अगर किसी स्टूडेंट को किसी भी क्वेश्चन से रिलेटेड डाउट हो कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो ये नहीं ये होना चाहिए था, तो आपको क्या करना है, पहले जो नीचे कमेंट बॉक्स है उसको चेक कर लेना है, क्योंकि जो अदर स्टूडेंट हैं उन्होंने जो राइट आंसर है वो कमेंट करके बताया होगा। अगर नहीं बताया है, आपको पता है, तो आप ज़रूर कमेंट करके बता दीजिएगा ताकि अदर स्टूडेंट को भी हेल्प मिले। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे थर्टी कि कौन सा जीवाणु बीमारी नहीं है। तो यहाँ पे जो ये क्वेश्चन है हमारा थर्टी, इसका जो ऑप्शन नंबर बी जो है जर्मन मिजल्स, तो ये जो है राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर बी जो है राइट होगा। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी वन कि डोल ड्रम क्षेत्र है। तो ये जो क्वेश्चन है थर्टी वन, इसका जो ऑप्शन है इंटरट्रॉपिकल अभिसरण, तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। और दोस्तों अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि कैसे आप लोग जो है लास्ट सेवन ईयर के जो क्वेश्चन पेपर मैंने आप लोगों के लिए सॉल्व किए हुए हैं तो उनकी वीडियोज़ आप कैसे देख सकते हैं। तो जो जो यहाँ पे स्टेप्स बताऊंगा उनको फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले देखिए आप लोगों को जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसका जो नाम आपको नीचे शो हो रहा होगा, तो आपको जो है इस पर क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक कर लेंगे तो उसके बाद जो है आप लोगों के सामने यहाँ पे जो हमारा चैनल है वो ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, आपको सबसे ऊपर यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिल रहे हैं होम, वीडियो, शॉर्ट्स, लाइव और प्लेलिस्ट का। तो आपको जो है यहाँ पे जो एक प्लेलिस्ट का ऑप्शन है तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद देखिए जो भी क्वेश्चन पेपर मैंने आप लोगों के लिए लेके आ रखा हूँ सॉल्व किए हुए या नहीं किए हुए, तो उनकी लिस्ट आपको यहाँ पे सारे क्वेश्चन पेपर की मिल जाएगी। और जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि Environmental Science के क्वेश्चन पेपर जो सॉल्व किए हुए हैं वो कहाँ पे मिलेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग कि जो 2018 का जो फर्स्ट क्वेश्चन पेपर है वो उसकी जो प्लेलिस्ट है, जो 100 क्वेश्चन है उनके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे 2018 जो दिसंबर का क्वेश्चन पेपर है वो यहाँ पे है। उसके बाद देख सकते हैं 2019 का आपको जो है यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद देखिए 2019 का देखिए ये आपको यहाँ पे मिल जाएगा जून का सेकंड क्वेश्चन पेपर। ये 2019 का देखिए यहाँ पे दिसंबर का क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको जो है हर एक जो प्लेलिस्ट है उसके सामने जो है मैंने जो सब्जेक्ट का नाम है Environmental Science करके वो लिखा हुआ है, तो आप जाके देख सकते हैं सारे क्वेश्चंस, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो नीचे देखिए यहाँ पे जो सारे क्वेश्चन पेपर हैं वो सॉल्व किए गए हैं। ये 2022 का है, 2020 का भी किया हुआ है, 2021 का भी किया हुआ है, तो आप लोग जो है जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपको अभी ये बता दूं कि अगर आप लोगों ने जो है जो हमारा आ, अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपको जो है चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है। तो कैसे आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सब्सक्राइब्स का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस पर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने यहाँ पे ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप ऑल पे क्लिक करेंगे तो जो हमारा चैनल है वो सब्सक्राइब हो जाएगा। और यहाँ पे अगर आप लोगों ने WhatsApp Group ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो कैसे ज्वाइन करना है वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन दिख रहा है, तो इस पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे ही आप मोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोगों के सामने फिर एक मोर का ऑप्शन आएगा, तो फिर इस पर क्लिक कर लीजिएगा। और यहाँ पे देखिए जो WhatsApp Group है उसका जो लिंक है वो आपको यहाँ पे दिखने को मिल रहा है, तो इस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली जो है जो हमारा WhatsApp Group है उस पर ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए जो आगे के क्वेश्चंस हैं उनको अभी सॉल्व करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 32 कि पृथ्वी का आकार कहलाता है। तो जो पृथ्वी का जो आकार है वो कहलाता है सपाट गोलाकार। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 33 कि तापमान का उल्टा नियंत्रण महसूस किया जा सकता है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा 33, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है आपका सघन औद्योगिकृत शहरों के ऊपर, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट हो जाएगा यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 34 कि एकीकृत संयुक्त गैसीकरण चक्र प्रौद्योगिकी सबसे बेहतर तरीके से हटाती है। तो ये जो क्वेश्चन है 34, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है एन ओ टू वो एस ओ टू, तो ये इस क्वेश्चन का जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे थर्टी फाइव कि निम्नलिखित में से कौन जैविक यौगिक जीव जनन मूल का नहीं है। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा थर्टी फाइव, इसका जो ऑप्शन नंबर डी है एक्रोलिन, तो ये जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अभी जो है मैंने आपको इस वीडियो की बीच में जो है कुछ स्टेप्स बताए थे इससे पहले कि आप लोगों को कैसे जो है लास्ट सेवन ईयर की जो क्वेश्चंस पेपर है उनकी वीडियोस को देखना है। तो आपको क्या करना है, वो स्टेप्स फॉलो कर लेने हैं। और अगर आप लोग उन लास्ट सेवन ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है जो मैंने सॉल्व किए हुए हैं उनकी वीडियोस को देखते हैं तो ईज़िली आप जो है सेवेंटी और एट्टी प्लस क्रॉस कर लेंगे इस सब्जेक्ट में, ठीक है। तो आ, आप लोग जो स्टेप्स बताए गए हैं उनको फॉलो कर लीजिएगा एक बार। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स कि पानी का अधिकतम घनत्व होता है। तो जो पानी का जो अधिकतम जो घनत्व होता है वो होता है फोर डिग्री सेल्सियस। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ है तो एक बार लाइक कर लीजिएगा। और आप लोगों के लिए जो है मैंने एक WhatsApp Group बनाया हुआ है, अगर WhatsApp Group ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का जो लिंक है वो दिया गया है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं सभी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी सेवन कि विभिन्न पिक्सेल से अधिकृत पृथ्वी के क्षेत्र को कहते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है थर्टी सेवन, इसका जो ऑप्शन नंबर ए जो है समस्थानिक संकल्प, तो ये जो है राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे थर्टी एट कि कोयला है, तो जो कोयला है वो है स्टॉक संसाधन, तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो यहाँ पे राइट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन कि एक निश्चित ढाल में प्रजातियों की प्रतिस्थापन दर निर्भर करेगी। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा थर्टी नाइन, इसका जो ऑप्शन नंबर बी है बीटा विविधता पर, तो ये जो है राइट हो जाएगा यहाँ पे। फिर दोस्तों आज का जो है ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है और अभी जो है मैंने आपको क्वेश्चन फर्स्ट से लेके फोर्टी तक के जो आंसर है वो बता दिए हैं। और आगे वाली वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन से जो आगे के क्वेश्चन हैं उनका आंसर बताने वाला हूँ। तो अगर आप लोग जो है क्वेश्चन फर्स्ट से लेके हंड्रेड तक के जो आंसर हैं दो हज़ार अट्ठारह का जो ये क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं जून सेकेंड का, तो अगर आप एक साथ जो है सारे क्वेश्चंस के आंसर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको जो है अभी कुछ देर बाद वीडियो के एंड में जो है एक प्लेलिस्ट शो होगी, तो उस पर क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं, या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वहाँ पे भी प्लेलिस्ट है, उस पर भी क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है फोर्टी कि निम्नलिखित में से किस पैमाने पर अधिक स्पष्टता होगी। तो ये जो क्वेश्चन है हमारा फोर्टी, इसका जो ऑप्शन नंबर सी है।
ये जो है हमारा राइट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। और दोस्तों अगर आप लोगों ने जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो WhatsApp Group ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि जो लास्ट सेवन ईयर के क्वेश्चंस पेपर है environmental science के वो भी मैं आप लोगों के साथ WhatsApp Group पे शेयर कर दूंगा। तो WhatsApp Group आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp Group का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं सभी। और अगर आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ है तो एक बार लाइक कर लीजिएगा, चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए bye bye and have a good day.